नमस्कार, मैं प्रवेश गौतम, आप सबका स्वागत है छुपा खेल विद प्रवेश में। एक गाना है, जाना था जापान पहुँच गए चीन समझ गए ना। यह गाना भोपाल रेल मंडल में एकदम सटीक बैठता है क्योंकि यहाँ चलती है तबादले की MRP यानी मैक्सिमम रिटेल प्राइस। हमारे सूत्रों ने बताया कि किसी भी मनचाही जगह के लिए आपको करना होता है उसकी MRP अनुसार भुगतान, और यदि भुगतान नहीं किया तो वही गाना बजने लगता है, जाना था जापान पहुँच गए चीन समझ गए ना। यानी आप यदि इटारसी जाना चाहते हैं तो पहुँचा दिए जाएँगे गुना या शिवपुरी। सूत्रों के अनुसार यहाँ तबादले का MRP एक से डेढ़ महीने का वेतन है। इसे ऐसे समझिए कि यदि किसी रेलवे कर्मचारी का वेतन 80 से नब्बे हजार के बीच है तो उसका तबादले का MRP होगा एक से डेढ़ लाख के बीच, यानी यहाँ भी थोड़ा बहुत डिस्काउंट चलता है। आज बताऊँगा एक तबादला सूची के बारे में जिसमें कई प्रकार के संदेह हैं और सवाल पूछने पर जिम्मेदार अधिकारियों ने शुतुरमुर्ग जैसा बर्ताव करना शुरू कर दिया है, साध ली है चुप्पी, सबके मुँह हो गए हैं बंद। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। देखते रहिए छुपा खेल विद प्रवेश। स्वागत है। तबादला एक व्यवस्था है संस्था के सुचारू संचालन हेतु, परंतु कुछ अधिकारियों ने इसे भी आमदनी का जुगाड़ बनाकर इस व्यवस्था को उद्योग का रूप दे दिया है, यानी तबादला उद्योग। एक महीने पहले मैंने इससे संबंधित एक खबर दिखाई थी, आज उसी कड़ी में दूसरी खबर पेश कर रहा हूँ। थोड़ा धैर्य से देखिएगा और समझने का प्रयास करिएगा कि ऐसा कैसे हो सकता है। पहले इसकी प्रमुख बातें बताता हूँ, इसके बाद नाम और पद के साथ कुछ और बातें बताऊँगा। थोड़ा धीरज रखिएगा, धैर्य से सुनिएगा, वरना समझ नहीं पाएँगे। यहाँ एक बात बता देता हूँ, कमर्शियल में डीसीएम पंकज कुमार दुबे के मातहत कार्यरत कर्मचारी संजय पाठक के पास एक फ़ाइल तबादले की लगभग चार महीने तक रुकी थी। इस बीच पाठक एक महीने की छुट्टी पर थे, पर इस फ़ाइल को अपने रिलीवर राजेश मिश्रा को हैंडओवर नहीं किया था। वहीं पंकज कुमार दुबे द्वारा इस फ़ाइल के संबंध में पाठक जी से देरी के कारण में पूछताछ न करना सवालिया निशान खड़े करता है। वैसे आपको बता दें, यदि अधिकारी ना चाहे तो कोई भी डीलिंग क्लर्क फ़ाइल को एक या दो दिन से ज़्यादा रोक नहीं सकता। ध्यान रखिएगा, पंकज कुमार दुबे जी ने फ़ाइल भेजी थी पाठक जी को, जिसने चार महीने रोकी। खैर, आगे बढ़ते हैं, इसी खबर को बताते हैं। भोपाल रेल मंडल की वाणिज्य शाखा यानी कमर्शियल शाखा में 28 जून को एक तबादला तबादला आदेश जारी हुआ था। सूत्रों ने बताया कि यह फ़ाइल मूलतः वेतन वृद्धि के लिए चली थी, यानी प्रमोशन ग्रेड पे बयालीस सौ से छियालीस सौ। और कार्मिक शाखा ने शायद आठ लोगों के वेतनमान वृद्धि का कहा था ग्रेड पे बढ़ाने। इस पूरी प्रक्रिया में कुछ बातों पर गौर करिएगा, ध्यान से एक एक करके बता रहा हूँ, नोट कर लीजिए। पहला, आठ लोगों के प्रमोशन के लिए चली फ़ाइल में बयालीस लोगों का तबादला कर दिया गया। दूसरा, इस फ़ाइल को डीसीएम पंकज कुमार दुबे के अधीन कार्यरत सीसीआई संजय पाठक ने चार महीने तक रोके रखा। ध्यान रखिएगा, ई ऑफ़िस के मूवमेंट का आपको स्क्रीनशॉट मैं दिखा ही रहा हूँ। इसमें साफ़ दिख रहा है कि फ़ाइल 27 फरवरी 2024 को संजय पाठक को भेजी गई। इसके बाद पाठक ने इस फ़ाइल को 26 जून को आगे भेजा। उसके बाद यह फ़ाइल दो दिन के अंदर ही सभी जगह से अप्रूव हो गई और 28 जून को आदेश जारी हो गया। तीसरा सवाल उठता है कि आठ लोगों के प्रमोशन की फ़ाइल चार महीने तक एक ही क्लर्क के पास क्यों रुकी थी? नोट करते रहिएगा। वहीं डीसीएम पंकज कुमार दुबे ने संजय पाठक से जल्दी करने को क्यों नहीं कहा? दुबे जी, इस सूची में कुछ नाम, चौथी बात बता रहा हूँ, इस सूची में कुछ नाम ऐसे थे जिनके तबादला का कोई विशेष कारण समझ नहीं आया, क्योंकि फ़ील्ड पोस्टिंग से हटाकर दोबारा फ़ील्ड पोस्टिंग ही दी गई। मतलब यदि काम अच्छा था तो हटाया क्यों, और काम बुरा था इसलिए हटाया तो दोबारा फ़ील्ड पोस्टिंग क्यों दी? पांचवा, कुछ कर्मचारियों के तबादले प्रशासनिक आधार पर किए गए, जबकि इनमें से कुछ के स्वैच्छिक स्थानांतरण के आवेदन थे, रजिस्ट्रेशन था ओन रिक्वेस्ट। जबरन प्रशासनिक आधार पर किए गए तबादले के कारण रेलवे को वित्तीय हानि हुई, जो कि अलाउंस के रूप में कर्मचारी को मिलेगी या मिल गई होगी। ट्रांसफ़र अलाउंस, छठवें की बात कर रहा हूँ, ट्रांसफ़र अलाउंस देने के कारण रेलवे के लगभग 15 से 20 लाख खर्च हुए होंगे, एक अंदाजा बता रहा हूँ। सातवां, दिव्यांग कर्मचारी को फ़ील्ड ड्यूटी दी गई जबकि उसे ऑफ़िस में ही कहीं पदस्थ करना था, महत्वपूर्ण बात है। आठवां, कुछ लोगों के स्वैच्छिक आवेदन ऑफलाइन लेकर उस पर अमल किया गया, तो वहीं कुछ लोगों के स्वैच्छिक तबादले के जो रजिस्ट्रेशन थे उनको कैंसिल करवाया गया और कहीं और पोस्टिंग दी गई। नौवां, जिनका तबादला एक वर्ष पूर्व हुआ था उनका फिर से तबादला कर दिया गया, वो भी फ़ील्ड में ही, यानी कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि तीन साल से पहले या शायद चार साल से पहले तबादले के लिए कोई ठोस कारण होना चाहिए, तभी प्रशासनिक आधार पर तबादला किया जा सकता, पर यहाँ ऐसा नहीं बताया गया।
खैर, यह नौ बिंदु में लगभग सब कुछ आ गया है। अब आपको बताते हैं कुछ कर्मचारियों के नाम तो नहीं बताऊँगा, पर इनके तबादले के पीछे की कहानी एक एक करके सुनिएगा, ध्यान से नोट कर लीजिएगा। हमारे सूत्रों द्वारा प्रदान जानकारी अनुसार ऑर्डर क्रमांक 912 दिनांक 28 जून 2024 को जारी हुआ है। इसमें कई विसंगतियाँ हैं, जैसे एक कर्मचारी को डीआरएम बिल्डिंग में ही ऊपर से नीचे लाया गया, मैं फ़िलहाल नाम नहीं ले रहा हूँ कर्मचारियों का, जबकि इसी इन्हीं कर्मचारी का नर्मदापुरम जाने का ऑनलाइन पंजीयन मौजूद था। नर्मदापुरम में जो कर्मचारी पदस्थ है वह चार साल से ज़्यादा हो गए, बावजूद उसके इन कर्मचारी को ज़बरदस्ती, हमारे सूत्रों ने बताया, ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन कराकर कमर्शियल कंट्रोल से नीचे डीआरएम ऑफ़िस में ही ले आया गया। वहीं एक कर्मचारी है, इनको लोकायुक्त ने भोपाल स्टेशन पर रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ़्तार किया था कुछ दिन पहले, आपको याद होगा। लोकायुक्त ने अनुशंसा की थी कि इनका तबादला भोपाल से बाहर कहीं दूर कर दिया जाए जब तक जाँच चल रही है। तब इनकी पदस्थापना अशोकनगर की गई थी, लेकिन इसी आदेश में इनको वापस विदिशा बुलाकर पदस्थ कर दिया गया, वो भी स्वयं के अनुरोध पर, यानी इनका ओन रिक्वेस्ट पर, जो कि साल भर पहले ही बाहर भेजा गया था। सवाल खड़े करता है। वहीं एक और कर्मचारी हैं जिनको मंडीदीप भेजा गया, इनका निशातपुरा के लिए रजिस्ट्रेशन था, पर इनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कराकर मंडीदीप किया गया। सवाल खड़े कर रहा है। एक और कर्मचारी हैं जो सीपीएस शेड भोपाल से डिप्टी एसएससी यानी कमर्शियल इटारसी भेजे गए, इनको पार्सल सुपरवाइजर शेड भोपाल से डिप्टी एसएस कमर्शियल इटारसी किया गया, जबकि भोपाल में स्पाउस ग्राउंड पर ही ये कर्मचारी आए थे और अभी इनको चार साल नहीं हुआ था। भाई जो स्पाउस ग्राउंड पे ट्रांसफ़र लेके आया उसको चार साल नहीं हुए, उसको अचानक से प्रशासनिक आधार पर इटारसी क्यों कर दिया गया तबादला? सवालों के घेरे पे। एक और कर्मचारी है जिनका रानी कमलापति, जो रानी कमलापति में डीसीआई थे, यहाँ से इनको डीसीआई गुना तबादला कर दिया गया, जबकि इनका एक साल पहले ही प्रशासनिक आधार, नोट करिएगा, प्रशासनिक आधार पर रानी कमलापति स्टेशन तबादला किया गया था। सवाल उठता है कि चार साल से पहले ऐसी क्या आवश्यकता थी कि प्रशासनिक आधार पर इनका तबादला पुनः कर दिया गया। गौर करिएगा, रानी कमलापति से गुना भेजा गया, लेकिन दोनों ही फ़ील्ड पोस्टिंग है, यानी काम तो अच्छा था तभी फ़ील्ड पोस्टिंग दी। एक और कर्मचारी हैं जो डीआरएम बिल्डिंग में थे, इनको डीसीआई बीना बनाया गया प्रशासनिक आधार पर, जबकि इन्होंने विदिशा या भोपाल के लिए अपना पंजीयन करा रखा था। ऐसे में तबादले के लिए रजिस्ट्रेशन को नजरअंदाज किया गया संभवतः। एक और कर्मचारी है, इनको आरसीटी से प्रशासनिक आधार पर डीसीआई इटारसी भेजा गया, जबकि इटारसी में एक एससीआई पहले से काम कर रहे थे, उनको प्रमोट करके डीसीआई किया गया, तो उनको भोपाल लाया गया। जरूरत क्या थी यार, वहीं वहीं प्रमोट कर देते, कम से कम ट्रांसफर अलाउंस बच जाता। और जहां तक मेरी जानकारी है, जिनको आरसीटी से इटारसी भेजा गया वह नर्मदापुरम के रहने वाले थे और इटारसी में काम करने के भी इच्छुक थे। सवाल उठता है कि जब इटारसी वाले को प्रमोशन देके इटारसी में रखा जा सकता था तो भोपाल वाले का तबादला क्यों किया गया? क्या आवेदन था? अब दोनों को तबादले का अलाउंस देना पड़ेगा, जो एक से डेढ़ लाख रुपए प्रति व्यक्ति होगा, यानी ढाई लाख रुपए यहाँ पे शायद बर्बाद हुए। बहरहाल आगे आता हूं, एक और कर्मचारी है जिनको एसीटीआई भोपाल से एसीसीएस डीआरएमसी किया गया। यह सीसीटीएस कैडर के हैं, स्वयं के रिक्वेस्ट पर मुंबई डिवीजन से भोपाल आए हैं। नियमानुसार जब यह भोपाल आए थे तो उनको 2000 का ग्रेड पे मिलना था, जबकि बयालीस सौ के ग्रेड पे पे ज्वाइन किए। संशय खड़ा होता है, क्योंकि इस तबादला सूची में सूची में 2000 ग्रेड पे वालों के तबादले नहीं हुए। इसके बाद बात कर लेता हूं, एक एसीपीएस इटारसी से इनको एक को स्टेशन मैनेजर कमर्शियल बनाया गया। यह बयालीस सौ ग्रेड के कर्मचारी हैं, जबकि स्टेशन मैनेजर कमर्शियल के पद पर आमूमन छियालीस सौ या अड़तालीस सौ ग्रेड वाले ही पदस्थ किए जाते हैं। सवाल खड़ा होता है कि बयालीस सौ ग्रेड वाले कर्मचारी को इटारसी में स्टेशन मैनेजर कमर्शियल क्यों बनाया गया? एक प्रथा है सीनियर आदमी को बनाने की, यहां जूनियर को बना दिया। सोचिएगा जरूर। वहीं एक कर्मचारी हैं जिनको रानी कमलापति से शिवपुरी तबादला कर दिया गया, जबकि शिवपुरी में ऑलरेडी सीबीएस के पद पर एक, एक अधिकारी कर्मचारी बैठे हुए थे, उनका प्रमोशन छियालीस सौ ग्रेड में हुआ, तो उनको वहीं का वहीं पर प्रमोट कर देते, परंतु प्रशासनिक आधार पर उनका ट्रांसफर बीना कर दिया गया और जिनका ट्रांसफर रानी कमलापति शिवपुरी किया गया वे बेचारे परेशान हैं। अब दोनों को खैर तबादला आपको ट्रांसफर अलाउंस देना होगा, जो फिर एक डेढ़ लाख रुपए प्रति कर्मचारी है। और यह भी बता दूं, जिनका ट्रांसफर इटारसी रानी कमलापति से किया गया था, उनकी फैमिली में एक सीरियस मेडिकल कंडीशन है उनके परिवार में। सोचिए, उनको जरूरत थी भोपाल रहने की, लेकिन इतना दूर भेज दिया गया। क्या उनका ऑनलाइन रिक्वेस्ट था? नहीं था। प्रशासनिक आधार, ऐसा कैसा प्रशासनिक आधार? और सबसे बड़ी बात, एक कर्मचारी जो दिव्यांग थे, भोपाल में पदस्थ थे, इनको बीना में जेवीटीएस साइडिंग में भेज दिया गया। सवाल उठता है कि दिव्यांग व्यक्ति को साइडिंग में, में क्यों भेजा? वो वहां कैसे काम करेंगे? क्योंकि वहां बहुत बार ऐसा होता है कि जाना पड़ता है, देखना पड़ता है, रजिस्टर लेके लिखना पड़ता है, कभी लेबर नहीं आई तो हाथ से इधर उधर सामान भी करना पड़ता है। उनकी स्थिति को देखते हुए उनको ऑफिस में पोस्टिंग देनी चाहिए थी, कहीं भी डीआरएम बिल्डिंग में भी दे सकते थे या कहीं और, परंतु ऐसा न करते हुए बीना भेज दिया गया। सोचिए, दिव्यांग व्यक्ति के साथ जो बताता है कि ट्रांसफर करने वाले की मंशा संभवतः संदेहास्पद।
एक और कर्मचारी है एसीबीएस गंज बसौदा से इनको सीबीएस अशोकनगर किया गया, जबकि गंज बसौदा में ही इनको प्रमोशन दे सकते थे। रेलवे के ट्रांसफ़र अलाउंस के लाख रुपए के आसपास बच जाते। एक और कर्मचारी है जिनको शिवपुरी से बिना तबादला किया गया, जबकि इनका प्रमोशन शिवपुरी के शिवपुरी किया जा सकता था। रेलवे के ट्रांसफ़र अलाउंस के पैसे बच जाते हैं। एक और कर्मचारी हैं जिनको एसीजीएस हरदा से प्रशासनिक आधार पर बीड स्टेशन भेजा गया। आपको बता दूँ, इन्हीं कर्मचारी को डेढ़ साल पहले यहाँ लाया गया था, तो चार साल के पहले अचानक से ऐसा क्या हो गया कि प्रशासनिक आधार पर वापस भेजा गया। ट्रांसफ़र अलाउंस देना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। उपरोक्त जितनी भी बातें मैंने बताई, जो कि आपको तथ्य बताए, वह जानकारी सूत्रों के आधार पर है। इस संबंध में डीआरएम देवाशीष त्रिपाठी और सीनियर डीपीओ सहित समस्त संबंधित अधिकारियों को मैंने सवाल भेजे थे, परंतु आज तक और अभी तक किसी ने इसका जवाब नहीं दिया। हालाँकि इस दौरान जब इस सूची के बारे में मैंने और पड़ताल की और जहाँ भी पूछा, उन सबने पंकज कुमार दुबे और संजय पाठक के गठजोड़ को रेलवे के लिए नुकसानदायक बताया। वहीं इस पूरे मामले में रेलवे को आर्थिक हानि भी हुई है, ट्रांसफ़र अलाउंस बचाए जा सकते थे। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन के दुरुपयोग के बारे में भी बातें सामने आई हैं। वहीं प्रशासनिक आधार बताकर किया गया तबादला कुछ जगह जस्टिफाई नहीं हो रहा है। वहीं कर्मचारियों को प्रमोशन देरी से मिलने से उनको आर्थिक नुकसान भी हुआ, शायद चार महीने पहले मिल जाता, समय से निकालते तो। और सबसे बड़ी बात, चार महीने तक पंकज कुमार दुबे ने क्या किया, उनके मातहत कर्मचारी संजय पाठक ने फ़ाइल क्यों रोक रखी? जब सूत्रों की जानकारी की पुष्टि हेतु सवाल किए जाते और अधिकारी जवाब ना दे तो यह समझा जा सकता है कि सूत्रों की जानकारी सही ही होगी। शायद इसलिए किसी ने भी जवाब नहीं दिया, बल्कि नंबर ब्लॉक करके शुतुरमुर्ग जैसा बर्ताव करने लगे। मेरा नंबर डीआरएम ने ब्लॉक कर दिया। बहरहाल, दो सूत्रों ने दो जानकारी दी। पहले ने बताया तबादला एक उद्योग बन गया है, उसका MRP बताया तबादले का। तो वहीं दूसरे सूत्र ने एक तबादला सूची के संबंध में जानकारी दी, जिसके तथ्य संबंधित अधिकारी की मंशा को संदेहास्पद बनाते हैं। अब आप ही सोचिए, क्या इन दोनों सूत्र की जानकारी का आपस में कोई संबंध है? वैसे हमारे सूत्रों ने यह नहीं कहा है। खैर, जो भी हो, पर दोनों ही जानकारी के संबंध में जिम्मेदार अधिकारी चुप्पी साध लें, तब तो शायद यही समझना चाहिए कि दाल में कुछ काला है और किसी की दुखती रख, रग पर हाथ रख दिया है। बहरहाल, तबादला उद्योग में MRP, अगले पार्ट में तबादला उद्योग का एक और पहलू का खुलासा करूँगा कि कैसे संभवतः चढ़ावा न देने पर सूची में जिसका नाम ऊपर था उसको रोककर दूसरे नंबर वाले को ट्रांसफ़र कर दिया गया। प्रमाणित करूँगा कागजों के साथ। मैं पुनः कह रहा हूँ, MRP की बात एक सूत्र ने बताई थी, तबादला सूची की दूसरे ने बताई थी, दोनों का आपस में कनेक्शन है या नहीं यह तो जाँच का विषय है। पर मैं निवेदन ज़रूर करना चाहूँगा रेलवे के आला अधिकारियों से, इस तबादला सूची को बनाने वाले डीलिंग क्लर्क संजय पाठक और उनके immediate boss Pankaj Kumar Dubey DCM की भूमिका की जाँच ज़रूर की जाए और पूछा जाए कि प्रशासनिक आधार का मतलब क्या है और इनमें कितनों के ऑफलाइन रिक्वेस्ट आवेदन लेके ट्रांसफ़र किए गए और कितनों के प्रशासनिक आधार पे, वो भी क्यों, जस्टिफाई तो करना पड़ेगा। क्योंकि चार महीने फ़ाइल रोक ली, उसके बाद जब फ़ाइल में सब कुछ डन हो गया या जो भी उनकी इंटरनल एक्सरसाइज थी, मंशा जो भी रही हो, उसके बाद दो दिन के अंदर आदेश जारी हो गया। यही काम तीन महीने चार महीने पहले भी कर सकते थे। अगले पार्ट को देखना बिल्कुल ना भूलिएगा और हमारी हमारी खबर आपको कैसी लगी आप टिप्पणी करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।